आज है 8 सितंबर और 8 सितंबर 2020 के करंट अफेयर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारे करंट अफेयर का वीडियो। अगर आपने अभी तक मेरे star IQ YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा। आप मुझे star IQ PDF Telegram channel है इसे भी फॉलो करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल जो है वो अवेलेबल रहता है। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे करंट अफेयर का सेशन को। उससे पहले कल मैंने आपसे जो सवाल पूछा था उसका सही जवाब क्या है वो आपको मैं बता देता हूं। 9 फरवरी 1801 को लुनेविले की संधि किसके मध्य हुई थी? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका फ्रांस और ऑस्ट्रिया के बीच में जो है ये संधि हुई थी। अच्छा, आप ऑस्ट्रिया को ना एक तरीके से और भी याद रखिएगा, इसकी एक राजधानी है वियना, और वियना को दुनिया में सबसे जीवंत शहर के रूप में जो है जाना जाता है। हिटलर का संबंध अगर आपसे कहीं ना कहीं पेपर में पूछा जाए तो आपको ऑस्ट्रिया ही नाम याद आता है दिमाग में। देखो ये ऑस्ट्रिया है, ये ऑस्ट्रेलिया नहीं है। प्लीज आप इन दोनों में पजल मत हो जाना, क्योंकि बोलने में या लिखने में काफी हद तक सेम सेम सा लग रहा है, इस वजह से पजल हो सकते हो आप कहीं ना कहीं। बढ़ते हैं आगे और आज का पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा का प्रमुख सचिव किसे नियुक्त किया गया है। सबसे पहला तो क्वेश्चन यही इंपॉर्टेंट है कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल रिसेंटली बने हैं मनोज सिन्हा। इनसे पहले कौन थे? तो इनसे पहले थे जीसी मुर्मू। वो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल थे और अभी वर्तमान में वो भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है। आप यूं कह सकते हैं वो कैग है या ऑडिटर जनरल की पोस्ट भी अभी वर्तमान में वो कार्यरत हैं। अच्छा, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा का प्रमुख सचिव अभी किसे बनाया है? तो इनका नाम है आईएएस नितिश्वर कुमार। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है आईएएस नितिश्वर कुमार। उत्तर प्रदेश कैडर के हैं ये और वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं और वर्तमान में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो एनसीईआरटी है इसमें सदस्य के सचिव रह चुके हैं या काम कर रहे हैं ये, और वर्तमान में इन्हें बना दिया गया है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा का प्रमुख सचिव बना दिया गया है। इतनी बात आपको जो है याद रखनी है। अच्छा, एक बात और बता देता हूं आपको मैं, ये रेल राज्य मंत्री रहते, इनके ऑफिसर स्पेशल ऑन ड्यूटी जो है उसके ऊपर भी ये काम कर चुके हैं। ठीक है, मतलब बेसिकली क्या है, स्पेशल ऑन ड्यूटी का मतलब होता है कोई खास काम नहीं होता इनका, इनका काम बस होता है देख रेख करने का होता है। तो इतना ये काम पहले भी कर चुके हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो हमारा क्वेश्चन क्या रहेगा कि प्रथम अंतरराष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस कब मनाया जा रहा है। ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि अंतरराष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस, इसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहेंगे, क्लीन एयर, क्लीन एयर कह दीजिएगा या कहिएगा international day of clean air for blue skies. ठीक है, इसका पूरा नाम इन्होंने ये दिया है और ये पहली बार मनाया गया है 7 सितंबर को। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है।
7 सितंबर को मनाया तो है, लेकिन किसकी अध्यक्षता में मनाया गया है? पर्यावरण मंत्री और प्रकाश जावड़ेकर ने नीले आकाश के लिए एक स्वच्छ वायु अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर एक वेबिनार की अध्यक्षता की है। ठीक है, वैसे इस दिवस को मनाने के लिए एक विधेयक पारित किसने किया था? 19 दिसंबर 2019 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यह विधेयक पारित किया था कि एक प्रस्ताव पारित करके यह कह दिया कि 2020 से हर साल 7 सितंबर को नीले आकाश के लिए स्वच्छ वायु अंतर्राष्ट्रीय दिवस के तौर पे जो है वो मनाया जाएगा। और इस वेबिनार में जो आयोजित किया था उसमें 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश के शहरी विकास और पर्यावरण विभाग के मुख्य सचिव जो है वो शामिल थे। उद्देश्य क्या है सर इसका? इसका सीधा सा उद्देश्य बस इतना ही है कि कैसे न कैसे करके हमारे पर्यावरण को जो है वो ठीक ठाक रखा जा सके और जो एयर के अंदर जितने भी आपके हानिकारक तत्व मौजूद रहते हैं उनको किस तरीके से जो मिनिमाइज किया जा सके। कई बार आप देखते होंगे कुछ ऐसी बारिश आती है कि फसलों को तबाह कर जाती है, उसके अलावा अगर वो बारिश हमारी बॉडी पे आती है तो चर्म रोग जैसे या कोई और बहुत सारे रोग जो हैं वो भी हो जाते हैं, खाज खुजली ऐसे कई बार ऐसे देखने को मिलता है। तो ये किस वजह से होता है? ये एयर की वजह से ही होता है। एयर के अंदर जो डस्ट या केमिकल्स जो है वो मिले हुए होते हैं, उनको किस तरीके से ठीक रखा जा सकता है, इसीलिए ये डे जो है वो मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किस देश के वित्त मंत्री और संचार मंत्री युवराज खाटीवाड़ा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? युवराज खाटीवाड़ा ने अपने पद से इस्तीफा दिया है। ये नेपाल के वित्त मंत्री और संचार मंत्री हैं। डी ऑप्शन सही है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है युवराज खाटीवाड़ा। और खाटीवाड़ा ने अपना इस्तीफा नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली को दिया है, ये बात भी आप याद रखिएगा। अच्छा, युवराज खाटीवाड़ा जो कि सेंट्रल बैंक ऑफ नेपाल के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं, तो ये बात बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारे इंडिया में आरबीआई है, वैसे ही नेपाल में सेंट्रल बैंक ऑफ नेपाल है। और जैसे इंडिया के आरबीआई के गवर्नर बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, वैसे नेपाल के सेंट्रल बैंक ऑफ नेपाल के गवर्नर भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और इन्होंने जो है अपने पद से इस्तीफा दे दिया है अभी। अच्छा, जिक्र नेपाल का हुआ है तो नेपाल की राजधानी क्या है? नेपाल की राजधानी काठमांडू है। नेपाल के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? केपी शर्मा ओली है। नेपाल की राष्ट्रपति का नाम क्या है? विद्या देवी भंडारी है। अच्छा, नेपाल जो है ये ऐसा देश है जो आज तक कभी किसी के गुलाम नहीं हुआ है। नेपाल वो देश है जो पूर्णतः हिंदुओं का देश है, यहाँ पे हिंदू मैक्सिमम है। हाँ, माइनॉरिटीज कम्युनिटी में दूसरी बात है कि मुस्लिम वगैरह दूसरे हैं, लेकिन ज्यादातर कहते हैं पूर्णतः हिंदुओं का देश के रूप में इसे पुकारते हैं। अच्छा, नेपाल की जो बैंक है आरबीआई की तरफ, उसका तो नाम मैंने आपको बता ही दिया, central bank of Nepal, Nepal कहते ही उसे। लेकिन नेपाल जो है यहाँ के जो एक संसद है उसका नाम क्या है? संसद का नाम है राष्ट्रीय पंचायत। जैसे हमारे संसद या पार्लियामेंट हम कहते हैं तो ब्रिटेन का कंसेप्ट है, लेकिन ये जो है यहाँ पे राष्ट्रीय पंचायत के नाम से पुकारी जाने वाली संसद है। अच्छा, नेपाल के अंदर दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है जिसको हम लोग माउंट एवरेस्ट कहते हैं, उसका एक नाम और भी है, वो भी आप याद रखिएगा, सागर माथा भी कहते हैं उसे हम लोग। उसका एक नाम और भी है, वो भी आप याद कर सकते हो, चोगलुगमा भी कहते हैं हम लोग, ठीक है, चोगलुगमा भी कहते हैं। सागर माथा, चोगलुगमा और तिब्बती भाषा में कहते हैं जनरली उन्हें, ठीक है, ये नाम। और माउंट एवरेस्ट तो हम लोग जनरली पुकारते हैं ही। अच्छा, जो माउंट एवरेस्ट है उसकी ऊंचाई कितनी है? 8848 मीटर अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी है, लेकिन वर्तमान में उसकी ऊंचाई है 8850 मीटर। ये बात भी आप याद रखिएगा। रिसेंटली नेपाल ने किया क्या कि इंडिया के जो लिपुलेख काला पानी वाला इलाका है वो अपने मैप में भी दिखाया था। ये एक एक्टिविटी भी आप लोग जो है याद कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों क्या है कि ब्रिक्स खेल 2021 की मेजबानी निम्न में से किस देश को सौंपी गई है? ब्रिक्स खेल 2021 की मेजबानी हमारे प्यारे भारत को ही सौंपी गई है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। केंद्रीय खेल मंत्री जिनका नाम है किरण रिजिजू, उन्होंने कहा है कि ब्रिक्स देश कौन कौन से हैं? ब्राजील है, बी से ब्राजील बनता है, ब्राजील है, रशिया है, इंडिया है, चाइना है और साउथ अफ्रीका है, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका जिसको हम हिंदी में कहते हैं। इनके खेल मंत्रियों के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कोविड नाइनटीन के इस दौर में खेल को और आगे ले जाने के लिए ये जो आंकलन किया गया है और किसी भी तरीके से इंडिया के अंदर खेलो इंडिया गेम्स 2021 के दौरान एक ही समय पर एक आयोजन स्थल पर ब्रिक्स गेम 2021 आयोजन किया जाएगा। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2021 का खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ होने जा रहा है? हरियाणा में होना जा रहा है, ठीक है। और हरियाणा के कहाँ पे होने जा रहा है? हरियाणा के पंचकुला के अंदर होने जा रहा है ये, ठीक है, पंचकुला के अंदर, और वहीं पे ही इन गेम्स का भी आयोजन करवाया जाएगा। तो ये बात आप जो है अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि केंद्र सरकार ने तमिलनाडु के किस देश को राज्य का पूरी तरह डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला पहला जिला घोषित कर दिया है? तमिलनाडु का कौन से जिले को, ठीक है, ये राज्य लिखना था, कौन से जिले को राज्य का पूरी तरह डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला पहला जिला घोषित कर दिया है? तो इसका नाम है विरुधुनगर, ठीक है, विरुधुनगर। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। यहाँ बड़ी संख्या में जो है लघु और मध्यम जो एमएसएमई उद्योग जिनको हम लोग बोलते हैं ना, एमएसएमई, ठीक है, ये इन उद्योगों को बड़ी स्तर पे जो है पूरी तरीके से डिजिटल तरीके से घोषित कर दिया है। या यहाँ पे जो है विशेषकर आतिशबाजी और संबोधित करने के क्षेत्र है, यूं कहिएगा आप लोग। आतिशबाजी का मतलब यहाँ पे मेरी बात का यूं समझिएगा कि ये जो यहाँ की अर्थव्यवस्था है उसको एकदम से रैपिड पटाखे की तरह लेके जाने, ऊपर ले जाने में बहुत मदद करती है यहाँ के जो ये छोटे उद्योग जो हैं।
और यहाँ पे जितनी भी इंडस्ट्रीज वगैरह है, ठीक है, वो जितना भी नकदी का लेन देन वगैरह सब कुछ होता है वो अब ऑनलाइन हो रहा है, ठीक है, इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से हो रहा है, ठीक है, क्यूआर कोड स्कैनिंग के माध्यम से हो रहा है, डेबिट कार्ड से हो रहा है, क्रेडिट कार्ड से हो रहा है। मतलब वहां पे अब हार्ड कैश बिल्कुल नहीं चलता, सॉफ्ट कैश चलता है हर जगह पे। इसी वजह से अर्थव्यवस्था वाला, डिजिटल अर्थव्यवस्था वाला पहला जिला घोषित हुआ है तमिलनाडु के अंदर। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट भी रहेगा आपका, विरुधुनगर, ठीक है। अच्छा, तमिलनाडु के अंदर एक एन्नोर बंदरगाह है, वो भारत का पहला कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह है। हालांकि उसके बाद में और बहुत कंसेप्ट आ गए और सारे पोर्ट्स पे भी आ गया था, लेकिन ये पहला था तो पहला याद करना है। अब आपको पूछा जाए भारत का पहला ऐसा कौन सा जिला है जिसके अंदर सारी की सारी अर्थव्यवस्था को डिजिटल कर दिया गया, तो आपको क्या याद रखना है, विरुधुनगर जरूर याद रखना है तमिलनाडु का। अब तमिलनाडु का जिक्र हुआ है तो मैप में देखिएगा, ये तमिलनाडु भारत का सबसे दक्षिणी राज्य है, ठीक है, तमिलनाडु। और तमिलनाडु जो है यहाँ की जो राजधानी है वो चेन्नई है। इड्डापड्डी के पलानीस्वामी यहाँ के राज्यपाल है। यहाँ पे एक तूतीकोरन बंदरगाह है जो कि भारत का सबसे दक्षिणी बंदरगाह है, ये पॉइंट भी आप याद कर सकते हैं। जीवन बीमा कंपनी बजाज आलियांज ने किस अभिनेता को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो बजाज आलियांज ने जो है आयुष्मान खुराना को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है जो कि आपको सिंपली याद करना है, ठीक है। भारतीय टेलीविजन में एंकरिंग के जरिए उन्होंने अपने इस मकाम पे हासिल किया है। इन्होंने बहुत अच्छे एक्टर हैं, इनको अभी जो है बनाया है, क्या ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ये बात आप याद कर सकते हैं। और बजाज आलियांज है, इसके सीईओ का नाम क्या तपन है और हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका पुणे के अंदर है। हाल ही में तुर्की ने पूर्वी भूमध्य सागर में किस देश द्वारा एक नौसैनिक अभ्यास के आयोजन की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में रूस के साथ में एक नौसैनिक अभ्यास के आयोजन की घोषणा की है। देखिएगा, वर्तमान में पूर्वी भूमध्य सागर क्षेत्र में जो ऊर्जा संसाधन है उनकी खोज करने के अधिकार को लेके तुर्की और उसके तटीय पड़ोसी जितने भी है, जैसे ग्रीस है, साइप्रस है, इनके बीच में ना एक लड़ाई की, तनाव की, टेंशन की एक सिचुएशन सी आई हुई है। और तुर्की की तरफ से एक नो वन नोटिस भी जारी हुआ है, उसके अकॉर्डिंग बात हुई है कि इस रूसी नौसैनिक अभ्यास का आयोजन जो है वो 8 से 22 सितंबर 2020 के बीच में होगा और 17 से 28 सितंबर के बीच में जो है भूमध्य सागर के बीच में ही आयोजन होगा। बाकी ओवरऑल तो 8 से 22 है, लेकिन 17 से 28 की डेट में भूमध्य सागर के क्षेत्र में ही होने वाला है ये। तुर्की ने यह भी कहा है कि अमेरिका के उस बयान के बाद में आई जिसमें साइप्रस पर लगे 33 साल पुराने हथियार का प्रतिबंध जो है उसे आंशिक रूप से हटाने की भी घोषणा हुई थी। मतलब ओवरऑल जो है ये सारा का सारा ऊर्जा संसाधन को लेके ही है, ऊर्जा संसाधन को खोज के लेके ही है, ठीक है।
और इसको कैसे भी करके जो है पड़ोसियों से, या यूं कहिएगा पड़ोसियों को ना देके दूसरों को देना। अब वो तो लड़ाई हमेशा से होती आई है, पड़ोसियों से कोई प्रेम नहीं होता है, दूसरों से ही प्रेम होता है जितना होता है वो, ठीक है। अब रूस की बात करें हम लोग तो रूस की राजधानी क्या है? रूस की राजधानी है मॉस्को। रूस की करेंसी क्या है? Russian rouble. व्लादिमीर पुतिन जो है यहाँ के राष्ट्रपति है, ये भी बात आप याद कर सकते हैं, ठीक है। अब बताओ पड़ोसियों को कोई नहीं देता, दूर दराज जो बैठे हैं उनको खोज करने के लिए मौका भी मिल रहा है। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने निम्न में से किसको बैंक का प्रबंध निदेशक एमडी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ बनाए जाने के लिए मंजूरी दे दी है? तो आरबीआई ने मंजूरी दी है मुरली रामकृष्णन को, ठीक है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। RBI reserve bank of India ने जो मुरली रामकृष्णन है इसको बैंक का प्रबंध निदेशक एमडी और सीईओ बनाए जाने की मंजूरी दी है। इनकी नियुक्ति 1 अक्टूबर से होने वाली है या प्रभावी होगी, मतलब अभी नियुक्त कर दिया है लेकिन इनको काम 1 अक्टूबर से स्टार्ट होंगे ये। और 30 मई 2020 को आईसीआईसीआई बैंक के वरिष्ठ महाप्रबंधक रणनीतिक परियोजना समूह के रूप में सेवानिवृत्त हुए थे ये। और 1 जुलाई 2020 को साउथ इंडियन बैंक के सलाहकार बने थे। आरबीआई ने 1 अक्टूबर 2020 से 3 साल के लिए बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में इन्हें अब नियुक्त कर लिया। आरबीआई का जिक्र है, आरबीआई की स्थापना कब हुई है? एक, एक अप्रैल 1935 को हुई है। राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ है, नेशनलाइजेशन। और आरबीआई के 25वें गवर्नर का नाम क्या है? शक्तिकांत दास। हेडक्वार्टर कहां पे है इसका? मुंबई के अंदर है। वोडाफोन और आइडिया ने खुद को किस नई ब्रांड पहचान के साथ में फिर से ब्रांड, ब्रांड बनाया है? तो एक नई ब्रांड पहचान के साथ में फिर से ब्रांड बनाया है, इसका नाम है वीआई, ठीक है। आपको अब जनरली वोडाफोन और आइडिया एक साथ दिखते तो हैं ही खैर पहले से, लेकिन वीआई ऐसा सिंबल लोगो दिखेगा। और वोडाफोन जो है इसकी स्थापना 1982 के अंदर हुई थी, ये एक यूके की कंपनी है। और जो आइडिया है इसकी स्थापना जो आपकी ये इकट्ठा मिलना है इनका, ठीक है, वो इनका 31 अगस्त 2018 के बाद में जो है ये काम हो गया था, ठीक है। और इसके फाउंडर का नाम क्या है? कुमार मंगलम बिड़ला है, ये भी बात आप याद रखिएगा, ठीक है। गांधीनगर इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, ये बात भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? किस राज्य सरकार ने डेंगू को हराने के लिए एक नई पहल शुरू की है? डेंगू को हराने के लिए दिल्ली ने एक नई पहल शुरू की है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। 10 हफ्ते 10 बजे 10 मिनट, ठीक है, एक ये पहल शुरू की गई है जिसके तहत जो है जितने भी आ, साफ कूलर वगैरह है इनकी साफ सफाई के लिए जो है विशेष ध्यान दिया जाएगा ताकि लोग जो है मच्छर का लार्वे को खत्म कर सके और डेंगू को आ, फैलने से रोक भी सके। दिल्ली के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? दिल्ली के मुख्यमंत्री का नाम अरविंद केजरीवाल है और यहाँ के उपराज्यपाल का नाम अनिल बैजल है।
इसी के साथ ये लेक्चर तो समाप्त होता है, पर आपके लिए क्वेश्चन है कि सत्रह सौ चौरानवे में नेपोलियन फांसी की सजा से कैसे बच पाया था? अपनी पत्नी जोसेफाइन की बुद्धि से, तूलों की विजय से, इटली के अभियान से सफल रहने से, पॉल बरा की मित्रता से। बताइएगा विस्तार से आप लोग इस क्वेश्चन के बारे में। धन्यवाद। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना।